स्टमक पेन और इन्फेक्शन को दूर करेंगे दादी माँ के ये पांच नुस्खे। पेट में दर्द या इन्फेक्शन हो तो स्थिति बड़ी ही बेकाबू सी हो जाती है। न तो किसी काम में मन लगता है और न ही कुछ खाया ही जाता है। ज्यादातर बीमारियां पेट से फैलती हैं। हम जो कुछ भी खाते हैं उसका सीधा असर पेट के साथ साथ पूरे शरीर पर पड़ता है, जिसमें व्यक्ति दर्द से तड़पने लगता है। यहाँ कुछ gharelu Nuskhe बता रहे हैं जो पेट दर्द और पेट के इन्फेक्शन में राहत देंगे। एक, रोजाना सुबह खाली पेट दो लौंग चबाना पेट के लिए फायदेमंद माना जाता है। लौंग में एंटीमाइक्रोबियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो इन्फेक्शन को दूर रखती हैं और पाचन तंत्र भी सुधारती हैं। दो, खाली पेट अगर रोजाना दो से तीन लहसुन की कली भी खाई जाए तो भी पेट के इन्फेक्शन में राहत मिलती है। इसमें नेचुरल एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो गट को हेल्दी रखती हैं और इन्फेक्शन से बचाव करती हैं। तीन, हल्दी को भी पेट के इन्फेक्शन में कारगर माना गया है। इसके लिए एक चम्मच हल्दी में दो चम्मच शहद मिलाकर मिक्स करें और उसे रोजाना खाएं। शहद और हल्दी का मिश्रण बनाकर उसे स्टोर करके भी रखा जा सकता है। इसके लिए दो चम्मच हल्दी में पाँच से छह चम्मच शहद मिलाएं और फिर उसे एक डिब्बे में रख दें। अब रोजाना रात को आधा आधा चम्मच खाएं। चार, पेट के लिए केला से बेहतर कुछ नहीं। अगर कीड़े भी हो जाएं या फिर लूज मोशन तो भी केला बहुत फायदेमंद है। यह पेट के इन्फेक्शन को भी दूर करने में मदद करता है। पांच, पेट में अगर किसी भी तरह की समस्या है तो उसमें अदरक भी फायदा करती है। इसके लिए एक टुकड़ा अदरक लेकर कूट लें और उसमें थोड़ी सी काली मिर्च और एक चुटकी हींग पीस कर डाल लें। अच्छी तरह से मिक्स करें और खाएं। खाने के तुरंत बाद ही एक गिलास गुनगुना पानी पी लें। अगर आपको यह टिप्स पसंद आई हो तो जल्दी से इसे शेयर कीजिए और ऐसी ही और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।